नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Khabar. मैं हूं आपके साथ पूजा झा। चलिए रुक करते हैं यूपी की कुछ बड़ी खबरों पर। इलाहाबाद में कुंभ के मेले की तैयारियां जोरों पर चल रही हैं, जिसका जायजा लेने के लिए प्रदेश के स्टाम्प और नागरिक उड्डयन मंत्री और विधायक नंद गोपाल गुप्ता उर्फ नंदी इलाहाबाद पहुंचे, जहां उन्होंने कुंभ के निर्माण कार्यों का औचक निरीक्षण किया। साथ ही निर्माण कार्य में इस्तेमाल हो रहे सामग्रियों को सैंपल के तौर पर टेस्टिंग के लिए इंजीनियरिंग कॉलेज में भेजने के निर्देश दिए। इस क्रम में कैबिनेट मंत्री ने बिजली घर चौराहे, सिविल लाइंस पर सड़क के दोनों ओर चल रहे निर्माण कार्य को देखा। वहीं मंत्री नंदी ने सर्किट हाउस में आयोजित जनता दर्शन में आए सभी लोगों की समस्याओं को गंभीरतापूर्वक सुना और उनको मदद का आश्वासन दिया और समस्याओं के निवारण के लिए जिलों के डीएम और एसपी को पत्र लिखकर जल्द ही जांच के आदेश दिए। आए दिन हत्या के आरोपों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। मामला मेजा थाना इलाके के जेवनिया गांव का है, जहां गोली लगने से एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई। आपको बता दें कि गांव के शिव मंदिर के सामने कुंवर पट्टी निवासी निहाल पांडे ने अपने चचेरे भाई नागेश पांडे के साथ मिलकर युवक को गोली मारी। गांव वालों के अनुसार आरोपी निहाल अवैध असलाहों का कारोबारी भी है। घटना के बाद एसपी जमुनापार क्षेत्राधिकारी सहित कई थानों की पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की जांच में जुट गई। वहीं इलाहाबाद में राहुल गांधी की शिव भक्ति को दर्शाता हुआ एक नया पोस्टर वायरल हुआ है, जहां कांग्रेसी नेता हसीब अहमद ने इस पोस्टर को वायरल किया। साथ ही बम बम भोले और देश भोले का नारा भी दिया। माना जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस इसी नारे के साथ चुनावी मैदान में आ सकती है। और इलाहाबाद में राज्य विद्युत परिषद के जूनियर इंजीनियर संगठन उत्तर प्रदेश के आह्वान पर सभी अवर अभियंता, प्रोन्नत सहायक अभियंताओं ने जॉर्ज टाउन स्थित बिजली विभाग के कार्यालयों में अपनी मांगे मनवाने को लेकर भूख हड़ताल शुरू कर दी। वहीं फर्रुखाबाद जिले की कायमगंज के कोतवाल जसवंत सिंह ने अजब स्कीम निकाली। दरअसल कोतवाल साहब ने इलाके में हाहाकार मचा रहे बाइकर्स लुटेरे के खिलाफ मुकदमा लिखने के लिए एक स्कीम लॉन्च कर दी। कोतवाल ने कहा है कि अगर लुटेरा पीड़ित को पचास हजार रुपए दे दे तो उसके खिलाफ मुकदमा नहीं लिखा जाएगा। वहीं लुटेरा रुपए देने के लिए समय की मोहलत मांगता है तो कोतवाल साहब उसकी पैरवी करते नजर आ रहे हैं। इससे भी बड़ी बात एक और है कि योगी सरकार ने तहसील दिवस का नाम बदलकर संपूर्ण समाधान दिवस रख दिया है। इस संपूर्ण समाधान दिवस में मामले की सबूतों के सहित शिकायत किए पूरे चार दिन बीत गए हैं, पर पीड़ित को संपूर्ण तो दूर पांच प्रतिशत का भी समाधान नहीं मिला। खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए Live Khabar.